Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं JkJkbose के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी शानदार अपडेट इस वीडियो में रहने वाला है। जम्मू एंड कश्मीर यानी कि JkJkbose में न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो इम्प्लीमेंट है वो होने जा रही है इस ईयर से, और उसकी वजह से काफ़ी सारा स्टूडेंट को जो रिलीफ है वो मिलेगा। अब बात करें board exam होंगे या नहीं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के, और बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो syllabus आपका रिड्यूस है वो हो गया है, और क्या क्या पूरी चेंजेस रहने वाली हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के रिगार्डिंग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सभी स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट है, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले सारे important update, jobs update, educational update, exam update सारे टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी रिगार्डिंग रहने वाली है सभी क्लासेस के लिए। तो let's start this important video part. चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो जी आ जाएगा फ्रेंड्स आपका क्या बोला जा रहा है, rationalisation of JkJkbose syllabus, ठीक है, in view of the guidelines of new education policy, यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी को देखते हुए emphasis on reducing the content board of text books and providing opportunity for experimental learning with creative mindset, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर में जो पहले टेक्स्ट बुक यूज़ की जाती थी वो एनसीईआरटी बेस्ड ही की जाती थी, बट उसमें जो syllabus था वो बड़ा ज़्यादा ज़्यादा syllabus था। अब उस syllabus को रिड्यूस कर रहा जा रहा है और ताकि स्टूडेंट्स है जो वो क्रिएटिव माइंडसेट से और एक्सपेरिमेंटल लर्निंग करें। और उसके बाद बात करें जो क्लास नाइन टू ट्वेल्थ है उनका जो syllabus है वो टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग जो एनसीईआरटी ने डन किया हुआ है न्यू दिल्ली ने, उधर उनके रिगार्डिंग ही कक्षा दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं नौवीं का जो syllabus है वो जहाँ पे किया हुआ है, और इसी का रैशनलाइज करके जो टेक्स्ट बुक डन की गई है एनसीईआरटी द्वारा वो इस ईयर इम्प्लीमेंट जहाँ एफिलेटेड जो भी JkJkbose के स्टूडेंट्स हैं उनके इसी करंट एकेडमिक सेशन में 2023-24 में होने जा रहा है। जो इसका रेशनलाइज syllabus है या जो syllabus डिलीट हो चुका है, यानी कि अब आपका syllabus कम हो चुका है क्लास नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का, मैथ का, साइंस का, सभी सब्जेक्ट का, physics, chemistry, bio, education, Hindi, psychology, geography, polity, economics, सभी सब्जेक्ट का रिड्यूस हो चुका है। आप को उसके रिगार्डिंग डिटेल वीडियो मिल जाएगा, कौन से सब्जेक्ट का कितना रिड्यूस हुआ है वो आपको मैं नेक्स्ट पार्ट में लाऊंगा। अभी JkJkbose ने भी उसको निकाला नहीं हुआ है, बट जो आपका syllabus एनसीईआरटी में रैशनलाइज हुआ है उसी के तहत जहां पे हम जो बात करेंगे, ठीक है, तो आपके लिए काफ़ी शानदार जो हो जाएगा। कौन से सब्जेक्ट का syllabus है, अगर आप कमेंट सेक्शन में पूछते हो आपको जिस सब्जेक्ट का syllabus चाहिए, जिस सब्जेक्ट का आपको कितना syllabus रिड्यूस हुआ है, आपको मैं सेपरेट भी वो प्रोवाइड कर दूंगा। चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के इस वीडियो पार्ट में बस इतना ही।